मेरे भीया जेल कई इदर बालाग पैदा हुआ है मैया पोवरे घा के बालाग पैदा होते ही होते अजवत घाई देने लगे हैं यमना मैया की पार हिल गई बिड़ी तडपने लगी है आधी दुभान आने लगे हैं आई शाईनी भाईया गणी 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 गुमरी उठाव पुड़ी सनी लगी धुरी धरी दीकी और यायायु वालग पालावों में हिल गई पारी जपना जीकी जैसे ही पवरे घने के पुत्र को जनव दिया उस पुत्र के पैदा होते ही होते मातावान दे तू ठानाने लगा विजली गडगडाने लगी और यमना मैया को पार हिल गई हाँ हाँ कार मचने लगा गाएं खुटों पर रमभाने लगी है जैसे उस बच्चे का जनव हुआ उसके बाद मैया पवरे खार समझ गई है कि इक पूत्र पैदा हो गया है असकुनों को देख करके उसे बहुत दुख हुआ पता नहीं भगवान क्या होगा क्या नहीं होगा इस तरह से बेटे को जनम दिया है बेटे का नाम हो कर संसकार किया गया तो उस बच्चे का नाम रखा गया है कंस धीरे धीरे कंस जो है बड़ा होने लगा है पलने लगा है उपद्रव करने लगा है कंस बच्चों के साथ खेलने जाता है किसी बच्चे के पैर काट देता है किसी की बाई काट देता है किसी को जिन्दा कुआ में धखेल देता है यानि करे तरे की हरकते कंस करने लगा है महराज गुर्षेन के पास में करे तरे के उलाने आने लगे गुर्षेन कंस को बहुत समगाते हैं धीरे धीरे ये करम करते कंस अठारे साल का हुगया अठारे साल का हुआ उपत्रव करने लगा मुनी ब्राहमनों को सताने लगा बेद सास्त्रों में अगनी लगवाई जाने लगी गौशालां को तुड़वाया जाने लगा गवमों को पटवाया जाने लगा है कंस के होते होई अब ऐसे ऐसे उपत्रप करने लगा है कंस अब तो लोग बड़ा प्रिशान हैं, सोच रही हैं क्या किया जाए, कंस को ग्रिशेन ने समझाया, पेटा ऐसे उपत्रप मत करो, ये हम भला राजा है, और राजा ही का पत्र अगर ऐसे काम करेगा, तो ये सोभा नहीं देता है, इसलिए बान जाओ, कंस कहने लगा, पेटा पताजी आपके बुद्धी अब सट्याए गई है, क्योंकि आपकी उमर साथ वर्ष की हो गई है, अब आप राजगद्धी समालने के योग नहीं हो, ऐसा करो, कि राजगद्धी हमें देतो, अब हम स्वें मत्रा के राजा बनेगे, कहा बिटा, भला हमारे होंदे हुए, त उसी समय बोज राजगद्धी ने क्या किया, अपने पिता उप्रशन को पकड़ा, राजगद्धी से नीचे उतारा, हाथों में हर्गड़ या पेरों में बेणिया डाल करके चेल खानों में बंद कर दिया, और मत्रा का राजा स्वें बद्धी पर बन करके बैठ गया है, और महराज तरह तरह के अलान करने लगा है, तरह तरह के उपद्रव करने लगा है बोज राजगद्धी से, अत्याचार पर अत्याचार हो रहे हैं, इधर महिया प्रत भी अत्याचारों से दमदाती हैं, और गाय का रूप धाड़ करके ब्रह्मा के पास कोची ब्रह्मा ने जब देखा सभी देवतागड़ हो रहे हैं ब्रह्मा के पास है प्रभू हमारी रच्छा करो आज ब्रह्मा ने कहा चिन्ता मत करो भगवान को आवाज लगाओ भगवान स्वेमा करके हमारी रच्छा करेगे गाई बाता आज प्रत्वी मा गाई के रूप में भगवान को आवाद लगा रही है सभी देवता गड़ भगवान को आवाद लगा रहे हैं तो यहाँ पर भी जितने भी देवता देवियां मैठे हैं सभी आवाद लगाए के भगवान को